Hello students, welcome to the IMB Education. आज की इस वीडियो में हम करें class 12th biology का चैप्टर 16 एनवायरमेंटल इश्यूज से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, और ये हम करें ncert exemplar book से। इस चैप्टर के अंदर टोटल 22 क्वेश्चंस हैं, तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखना और लास्ट में हमें ये बताना कि आपके जो वो 22 में से कितने क्वेश्चन करेक्ट होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, non biodegradable pollutants are created by nature, excessive use of resources, humans या फिर नेचुरल डिजास्टर। इस का आंसर तो सभी बच्चों को आता होगा कि नॉन बायोडिग्रेडेबल जो पॉल्यूटेंट्स होते हैं वो कौन क्रिएट करते हैं, वो क्रिएट करते हैं ह्यूमंस। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हमारा सेकंड क्वेश्चन है, according to the Central Pollution Control Board the diameter of particles that are responsible for causing great harm to human health is. Option दिया गया 2.5 माइक्रोमीटर, बी दिया गया 5 माइक्रोमीटर, सी दिया गया 10 माइक्रोमीटर एंड डी दिया गया 7.5 माइक्रोमीटर। तो हमारा जो सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है वो किस डायमीटर के पार्टिकल्स को जो ये मानता है कि वो बहुत ज़्यादा हार्म कर सकते हैं ह्यूमन हेल्थ को, तो वो होता है कितना, 2.5 माइक्रोमीटर। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है third question, the material generally used for sound proofing of rooms like a recording studio and auditorium is. Option है कॉटन, कोयर, वुड या फिर स्टायरोफोम। तो साउंड प्रूफिंग के लिए जो हम किस मटेरियल का यूज़ करते हैं ज़्यादातर रिकॉर्डिंग स्टूडियो वगैरह के अंदर, तो वो मटेरियल होता है कौन सा, स्टायरोफोम। तो करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, the compressed natural gas CNG is propane, methane, ethane या फिर ब्यूटेन। तो आपको बताना है कि सीएनजी के अंदर क्या होता है, प्रोपेन, मीथेन, इथेन या ब्यूटेन। तो शायद सबको आंसर इसका पता होगा, उसमें क्या होता है, मीथेन होता है। तो करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, world's most problematic aquatic weed is. World's most problematic aquatic weed कौन सा है, एजोला, वोल्फिया, इकोर्निया या फिर ट्रापा। तो इसका आंसर भी आप बच्चों को पता होगा क्योंकि बहुत बार जो है ये क्वेश्चन आ चुका है। तो इसका करेक्ट आंसर आएगा क्या, इकोर्निया। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी इकोर्निया, जिसे हम वाटर हाइसिंथ भी बोलते हैं। ओके, आगे बढ़ने से पहले अगर आपको जो है फिजिक्स, Chemistry, बायो की ncert exemplar book download करनी है तो आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको Biology के नोट्स परचेज करने हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को फॉलो कर सकते हो। तो नेक्स्ट हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन देख लेते हैं, which of the following exhibit biomagnification. Option है SO2, mercury, DTT या फिर both B and C. Biomagnification के अंदर कौन से मटेरियल हो सकते हैं, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा क्या, बोथ बी एंड सी, क्योंकि मरकरी और डीटीटी जो है वो दोनों ही बायोमैग्निफिकेशन के अंदर वर्क कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा सेवेंथ क्वेश्चन है, the expand form of DTT is. DDT की एक्सपेंडेड फॉर्म क्या है, ऑप्शन ए है trichloro diphenyl trichloroethane, option B है dichloro diethyl डाइक्लोरोइथेन, ऑप्शन सी है dichloro dipropyl di trichloroethane and option D है डाइक्लोरो डाईफिनाइल टेट्राक्लोरोएसिटेट। तो यहाँ पे जो डी डी टी की हमें फुल फॉर्म बतानी है वो क्या हो सकती है, वो होती है डाइक्लोरो डाईफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन। तो करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हमारा एट्थ क्वेश्चन है, which of the following material takes the longest time for biodegradation. Biodegradation में सबसे ज़्यादा टाइम कौन सा लेता है? ऑप्शन ए है कॉटन, ऑप्शन बी है पेपर, ऑप्शन सी है बोन एंड ऑप्शन डी है जूट। तो इसका आंसर भी लगभग सभी को पता होगा, इसका करेक्ट आंसर आएगा क्या? ऑप्शन सी बोन। बोन जो है वो सबसे ज़्यादा बायोडिग्रेडेशन में टाइम कंज्यूम करता है। ओके, नेक्स्ट हमारा नाइन्थ क्वेश्चन है, चूज द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। ऑप्शन ए है the Montreal protocol is associated with the control of emission of ozone depletion substance. Option B है methane and carbon dioxide are green house gases. Option C है Dobson units are use to measure oxygen content of air and option D है use of incinerator is crucial to disposal of hospital waste. तो यहाँ पे हमें ये बताना है कि कौन सी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। तो यहाँ पे इनकरेक्ट स्टेटमेंट है Dobson unit are use to measure oxygen content of air, क्योंकि डॉब्सन यूनिट जो है वो थिकनेस ऑफ ओजोन को मेजर करने में काम आती है। ओके, तो ओजोन की थिकनेस मेजर जो यूनिट होती है वो होती है डॉब्सन यूनिट। ओके, नेक्स्ट हमारा टेंथ क्वेश्चन है, among the following which one cause maximum indoor chemical pollution. Option है बर्निंग कोल, ऑप्शन बी है burning cooking gas, option C है burning mosquito coil and option D है room spray. Which one cause maximum indoor chemical pollution. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा burning coal, option A. Burning coal maximum indoor chemical pollutants को रिलीज करता है। ओके, नेक्स्ट हमारा इलेवंथ क्वेश्चन है, the green scum seen in the fresh water bodies is. Option A है blue green algae, option B है रेड एल्गी, ऑप्शन सी है green algae and option D है both A and C. Green scum seen in fresh water bodies is, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा बोथ ए एंड सी, क्योंकि ब्लू ग्रीन एल्गी और ग्रीन एल्गी की वजह से वो हमें दिखाई देता है ग्रीन स्कम। ओके, नेक्स्ट हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन है, the loudness of a sound that a person can withstand without discomfort is about. Option है 150 डीबी, ऑप्शन बी है 215 डीबी, ऑप्शन सी है 30 डीबी एंड ऑप्शन डी है 18 डीबी। तो यहाँ पे ये बताना है कि कोई पर्सन जो है वो कितना विदाउट डिस्कम्फर्ट, कितने जो है वो लाउडनेस को हियर कर सकता है। तो यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन डी 80 डीबी, क्योंकि अबाउट जो 80 डीबी है वो अनकंफर्टेबल नाउस में आती है। ओके, नेक्स्ट हमारा थर्टीन क्वेश्चन है, the major source of noise pollutant world wise is due to. Option A office equipment, option B है ट्रांसपोर्ट सिस्टम, ऑप्शन सी है sugar, textile and paper industries and option D है oil refineries and thermal power plant.
Major source of noise pollution world wide जो है वो क्या आएगा हमारा? Option B transport system. Okay, next जो हमारा क्वेश्चन है फोर्टीन क्वेश्चन वो है मैच द कॉलम। तो match the following and choose the correct option column one and column two. Column one में दिया गया है environment protection act, air prevention and control of pollution act, water act and option D है amendment of air act to include noise as an air pollutant. यहाँ पे दिए गए 1974, 1987, 1986 एंड 1981। तो हमें मैच द कॉलम करना है, तो हम ऑप्शन की तरफ बाद में जाते हैं, मैच द कॉलम में सबसे पहले मिलाते हैं, फिर हम ऑप्शन चेक करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा सबसे पहले अगर हम बात करें कि एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट, तो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट कब आया था? 1986 में। Okay, air prevention and control of pollution act कब आया था? 1981 के अंदर। वाटर एक्ट हमारा कब आया था? 1974 के अंदर। And amendment of air act को किया गया था to include noise as an air pollution, उसको कब किया गया था? 1987 में। तो अब ऐसा ऑप्शन देख लेते हैं, ए जो है वो हमारा जाना चाहिए थर्ड के साथ, तो ए जो थर्ड के साथ हमारे दो ऑप्शन में जा रहे हैं, ए एंड डी। बी देख लेते हैं, वो हमारा जाना चाहिए फोर्थ के साथ, ये भी अभी दोनों ऑप्शन में जा रहा है। सी जो है वो हमारा जाना चाहिए फर्स्ट के साथ, तो हमारा करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन ए। एंड डी जो है वो भी सेकंड के साथ, तो बिल्कुल सही है, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हमारा फिफ्टीन क्वेश्चन है, catalytic converter are fitted into automobile to reduce emission of harmful gases. Catalytic converter change unburnt hydrocarbon into, जो कैटालिटिक यूज करते हैं वो अनबर्न जो हाइड्रोकार्बन होता है उसको किस में कन्वर्ट किया जाता है? ऑप्शन ए है carbon dioxide and water, option B है कार्बन मोनोऑक्साइड, ऑप्शन सी है मीथेन एंड ऑप्शन डी है कार्बन डाइऑक्साइड एंड मीथेन। तो जो अनबर्न हाइड्रोकार्बन होते हैं उसको कैटालिटिक कन्वर्टर किस में कन्वर्ट कर देते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर के अंदर, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हमारा सिक्सटीन क्वेश्चन है, why is it necessary to remove sulphur from petroleum products. Petroleum products से सल्फर रिमूव क्यों किया जाता है? ऑप्शन ए है to reduce the emission of sulphur dioxide in exhaust fumes, option B है to increase efficiency of automobile engine, option C है to use sulphur remove from petroleum for commercial purpose and option D है to increase the life span of engine silencer. तो सल्फर को जो वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट है इसीलिए रिमूव किया जाता है because to reduce the emission of sulphur dioxide in exhaust fumes, तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हमारा सेवनटीन क्वेश्चन है, which one of the following impurities is easiest to remove from waste water. सबसे ईजिएस्ट किस इम्प्योरिटी को हम रिमूव कर सकते हैं वेस्ट वाटर में? ऑप्शन ए है बैक्टीरिया, ऑप्शन बी है कोलोइड्स, ऑप्शन सी है dissolved solid and option D है सस्पेंडेड सॉलिड। तो यहाँ पे किसको बहुत ही आसानी से रिमूव कर सकते हैं? करेक्ट आंसर आएगा इसका क्या? सस्पेंडेड सॉलिड। सस्पेंडेड सॉलिड को सबसे ईजीली रिमूव किया जा सकता है। ओके, नेक्स्ट हमारा एटीन क्वेश्चन है, which one of the following disease is not caused due to contamination of water. Contamination of water की वजह से कौन सी डिजीज नहीं होती है? ऑप्शन ए है हेपेटाइटिस बी, ऑप्शन बी है जॉन्डिस, ऑप्शन सी है कोलेरा एंड ऑप्शन डी है टाइफाइड। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा क्या? Option A hepatitis. Hepatitis जो है वो कंटेमिनेटेड वाटर की वजह से नहीं होती है।
ओके, नेक्स्ट हमारा नाइनटीन क्वेश्चन है, Nuisance growth of aquatic plant and bloom forming algae in natural water is generally due to the high concentration of option A carbon, sulphur, calcium या फिर फॉस्फोरस। तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर आएगा क्या? फॉस्फोरस। नेक्स्ट हमारा ट्वेंटियथ क्वेश्चन है, algal bloom impact a distinct colour to water due to. Algal bloom जो उसकी वजह से अलग कलर क्या होता है? Option A their pigment, option B है excretion of coloured substance, option C है formation of coloured chemical in water facilitated by physiological degradation of algae, and option D है absorption of light by algal cell wall. Algal bloom impart a distinct colour of water due to the their pigments, उनकी पिगमेंट्स की वजह से, तो इसीलिए करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। एक नेक्स्ट हमारा जो एक वापस एक मैच द कॉलम क्वेश्चन है, match the item in column one and column two and choose the correct option. तो यहाँ पे कॉलम वन में दिए गए UV, biodegradable organic matter, DDT and phosphate. इधर दिया गया biomagnification, eutrophication and snow blindness या फिर बीओडी। तो ये जो अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन है उसकी वजह से क्या हो सकता है, स्नो ब्लाइंडनेस। तो नेक्स्ट हमारा ए जो वो थर्ड के साथ जाएगा। बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर से हम क्या मेजर करते हैं, बीओडी। डीडीटी जो है वो किसके अंदर आता है, बायोमैग्निफिकेशन के अंदर, एंड फॉस्फेट किसके अंदर आता है, यूट्रोफिकेशन के अंदर। तो अब देख लेते हैं ए जो हमारा थर्ड के साथ जाना चाहिए, ए थर्ड के साथ हमारे तीन ऑप्शन में जा रहा है। नेक्स्ट जो हमारा बी जो है वो जाना चाहिए फोर्थ के साथ, तो बी फोर्थ के साथ केवल एक ही ऑप्शन में जा रहा है। फिर भी देख लेते हैं सी जो फर्स्ट के साथ येस एंड डी जो सेकंड के साथ तो येस, तो हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हमारा बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन है, इससे रिलेटेड पहले ए आई पी एम टी जब एग्जाम हुआ करते थे तो काफ़ी क्वेश्चन आ चुके हैं। In the text book you came across 3 Mile Island and Chernobyl disaster associated with the accidental leakage of radioactive waste. In India we had Bhopal gas tragedy. It is associated with which of the following. यहाँ पे जो ये सारे जो हुए हैं एक्सीडेंट वो किसके साथ लिंक करते हैं? ऑप्शन ए है सी ओ टू, ऑप्शन बी है मिथाइल आइसोसाइनेट, ऑप्शन सी है C F C and option D है मिथाइल साइनेट। तो कौन से रेडियो एक्टिव वेस्ट जो वो लीकेज हुए, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आएगा क्या, मिथाइल आइसोसाइनेट, ऑप्शन बी। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।